इरान की एक-एक मिसाइल का बदला लेना चाहते हैं नेतनियाहू इरान के एक-एक हमले का जवाब देना चाहता है इसराइल इरान के मिसाइल अटैक ने इसराइल के आकरामक छवी वाले रौब को तार-तार कर दिया है यही वज़ाए कि अब इसराइल हमले के लिए बेखरार है यही वज़ाए कि इसराइल से एक कोटो आई है जिससे सबसे बड़े युद्ध का एलान माना जा रहा है ये है इसराइल के आर्मी चीफ हर्जी हालेवी और साथ बैटे हैं अमेरिका के सेंट्रल कमांड के प्रमुक जनरल माइकल कुरिला जनरल कुरिला की मीटिंग का मतलब साफ है इरान पर हमले की तारीख फिक्स हो गई है इरान पर हमले का टार्गेट फिक्स हो गया है इरान पर हमला कैसे होगा ये भी पक्का हो गया है इस्राइल में हो रही हरकत के बाद इरान में टेंशन बढ़ गई है इसमें कोई शक नहीं इसलिए इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई भी वार्णिंग दे चुके है कि इस्राइल की दूसरी खलती उसका आखरी ब्लंडर होगा इरान पर हमले के लिए इसराइल के एरपोर्स और कूफिया इजनसी मुसाद पूरी तरह एक्टिव है यानि इरान पर हमला होगा और जबरदस्थ होगा लेबनौन में भी इसी बात की चर्चा चल रही है कि इसराइल बहुत जल्द इरान पर हमला करने वाला है जब लिबनौन और इसराइल के बीच जंग चल रही है तो नया फरंट इस यूद को और बढ़ाएगा पहला सवाल है कि इरान पर इसराइल कब हमला करेगा या हमला दिन में होगा या फिर रात में किया जाएगा दूसरा सवाल है कि इसराइल इरान पर कहां हमला करेगा तीसरा सवाल है कि इसराइल के टार्गेट पर कौन कौन है इसराइल के सेना इस वक्त कई फ्रंट पर लड़ रही है उसकी एरफोर्स पर भी दबाव बहुत ज्यादा है इरान के बिसाइल अटाक के बाद इसराइल को फैसला करना है कि उसका जवाबी हमला किस लिवल पर किया जाएगा किस तरह के तारगेट वुच्षुनेगा मुम् angled है अब तक सब तारगेट फाइनल भी कर लिये गए हो इस्राइल के टार्गेट पर इरान के बहुत ही खास ठिकाने हैं इसमें इरान के परमाणू रियाक्टर सबसे पहले नमबर पर है क्योंकि उसे खत्रा है कि इरान आटम बंप बनाने वाला है दूसरे नमबर पर है इरान के तेल ठिकाने यानि रिफाइनरी तेल डीपो जो इरान को बहुत बड़ा नुकसान पहुँचाने वाला हमला होगा तीसरे नमबर पर है इरान के सीक्रेट अड़े यानि सैन अड़े रेवलूशनरी गार्ट्स के बेस उनके एर बेस इस्राइल का चौथे नंबर का टार्गेट है इरान के मिसाइल बेस जहां से इरान अपनी मिसाइल फायर करता है लेकिन ये टार्गेट आसान नहीं क्योंकि इरान का मिसाइल लाउंचिंग नेटवर्क सब कुछ अंडर ग्राउंड है पांचवे नमबर पर बहुत ही खास टारगेट यानि इरान का नित्रित को इसराइल ने जिस तरहां इहस्बॉल्ला के चीफ हसन नसर अल्ला को मारा है इसराइल कोशिश कर सकता है कि ऐसा ही हमला वो इरान की लीडर्शिप के खिलाब करे इसराइल किस हत्यार का इस्तिमाल करेगा क्या ये हमला होगा या फिर ऐसा खूफिया उपरेशन जिसे मुसाद अंजाम देगा अभी इसराइल में यही सबसे बड़ा मुद्दा बना हुआ है इरान का कौन सा हत्यार इरान के खिलाफ इस वक्त इरान के लिए ये डिकोट करना सबसे बड़ा चैलेज बन चुका है और जब इरान पर हमले की बात है तो ऐसे में इसराइल की पोर्स से मिलने के लिए जू बाइडन के कमांडर का तेलवीवाना अपने आप में बड़ा मेसिज है अमेरिका के जनरल और इजराइल के जनरल दोनों की मिटिंग साबित करती है कि इजराइल और अमेरिका अब बहुत तालमेल के साथ लड़ रहे हैं और उनका इस तरह साथ आना इद्ध के दायरे को बढ़ा देगा इसराइल के आर्मी चीफ से मिलकर अमेरिका के सेंट्रिल कमांड के प्रमुक जनरल माइकल कोरिला ने जो पैसले की हैं उसे एरान में बड़ी साज़िश के तौर पर देखा जा रहा है इरान का दावा है कि गाज़ा से लेकर लिबनान तक अमेरिका इसराइल के साथ मिला हुआ है इरान का दावा है कि अगर अमेरिका ने इसराइल के हमले में मदद की तो वो खाड़ी में उसके ठिकानों पर मिसाईलों की बरसाथ कर देगा इसलिए ये ऐसे युद्ध की चिंगारी है जो पूरी दुनिया को जला सकती है ये बात पुतिन भी जानते हैं और बाइडन भी इस युद्ध की शुरू होने से पहले कई अक्टर शामिल हो चुके हैं एक तरफ एरान बनाम इसराइल है तो दूसरी तरफ बाकी अक्टर्स में अमेरिका है, रूस है, साथी अरव है, लिबनान है, इराक है, सीरिया है, यमन है तुर्की भी इस युद्ध से अच्छूता नहीं रहेगा अजरबाइजान, आर्मीनिया भी इस युद्ध में खिचे चले आएंगे युद्ध शुरू हुआ, तो नेटो को भी आक्शन में आना पड़ेगा और चीन को कौन नजर अंदाज कर सकता है लेकिन युद्ध को काबू करने के बिजाए इस वक्त इरान और इसराइल में ऐसी मीटिंग हो रही है जो सिर्फ और सिर्फ युद्ध को और तेस करेंगी पैंटगन से लेकर इसराइल के वार रूम तक घंटो मीटिंग हुई है और अब भी चल रही है तहरान को जवाब देने के लिए क्या अमेरिका भी इतने ही प्रेशर में है जितना इसराइल है ये बड़ा सवाल है तो चलिए इसका जवाब भी आपको दिखा देते हैं एक तरफ नेतन्याहू बम गिराने वाले हैं और दूसरी तरफ बाइडन बारात में जा रहे हैं नेतन्याहू के टार्गेट पर गज़ा है, बेरूत है, इरान है और बाइडन वाइड हाउस के स्टाफ की शादी में है और बाइडन अब पार्टी मोड में आ चुके है ये बारूत वर्सिस बारात वाली तस्वीर है जिसे पूरी दुनिया देख रही है वैसे बाइडन ने सेंटरल कमांड के जनरल माइकल कुरिला को तेलवीव बहुत सोच समझ कर भेजा है इसके पीछे अमेरिका का एक बड़ा मेसेज है मेसेज ये कि अगर इरान और इसराइल का युद हुआ तो अमेरिका इसराइल के साथ खड़ा होगा जबकि दूसरी तरह पुतिन पूरी तरह इरान की ढाल बनकर खड़े होंगे या कहे कि इरान और इसराइल युद अमेरिका बना मुरूस की जंग बन जाएगी खबर ये भी है कि इरान को रूस से S-400 एर डिफेंस सिस्टम बिल चुके है सवाल है कि क्या ये खास इसराइल को रोकने के लिए सप्लाई किये गए है रूस की तरह इरान भी दुनिया में एक मल्टी पोलर यानी बहुद रिव्वे सिस्टम चाहता है यानी अमेरिका की दादागीरी नहीं चलेगी ये रूस और इरान दोनों बताना चाहते है तहरान में हमास प्रमुक इसमाइल हानिया और लिबनान में हिजबुल्ला चीफ हसन नसरल्ला के हत्या के बाद फुतिन ने अपने सबसे शीर्ष प्रतिनी दी इरान भेच चुके है ये नेतनियाहू को भी बड़ा पैगाम है और बाइडन को भी बहुत खतरनाक मेसेज है इसराइल अब कैसे वार करेगा और इरान फिर कैसे जवाब देगा इस दशक में दुनिया के लिए सबसे खतरनाक वक्त आ चुका है 2022 रूस ने युक्रेन पर हमला करके पूरे यॉरप को डरा दिया अमेरिका तक घबरा गया 2023 हमास ने इसराइल पर हमला करके पश्यमेशिया का सबसे खतरनाक युद्द चेड़ दिया लेकिन 2024 सवाल है कि क्या इरान और इसराइल का युद्द हुआ तो वल्ड वार शुरू हो जाएगी यानी 2022 में तो दुनिया वल्ड वार से बच गई 2023 में दी गज़ा युद के बाद विश्मिद नही हुआ ऐसे में कि 2024 सभी जंगो का बायलिंग पॉइन बनेगा और इरान इसराइल युद के साथ विश्मिद बी शुरू हो जाएगा अर इरान के मिसाइल पावर से इसराइल बहुत ज़्यादा गबराया हुआ है ये बाद बाइडन और पुतिन दोनों जानते है इरान ने जिस तरह से इसराइल पर हमला किया उसे तीसरे विश्मिद की दस्तक के तोर पर देखा जा रहा है इरान की नई मिसाइल, खैबर शिकन, फतेह और खुर्म शहर फोर पर इसराइल का पूरा फोकस है ये टेकनॉलिजी के मामले में इरान की बहुत ही खतरनाक मिसाइल मानी जाती है इन में से खुर्म शहर फोर की रेंज दो हजार किलो मीटर है और ये डेड़ हजार किलो तक का वार हेड ले जा सकती है इसलिए इरान का जवाब भी फोरण आएगा और दो गुनी ताकत से आएगा अब देखना है कि अगले 24 घंटों में इरान और इसराइल के बीच क्या होता है दोनों की तैयारी पूरी है अलगी अगला एक्शन क्या होगा इसका पूरा कंट्रोल इसराइल के पास है इसराइल गाजा और दक्षिन लेबनान के लाबा बेरू तक लगातार हमने कर रहा है इसराइल के हमले के जवाब में हिजबुला ने ड्रोन से मिसाल दा किये लेकिन युद्धों में इसराइल का बड़ा जटका नेटो के तीन देशों ने उसे दिया है तुर्की के प्रेजिडेंट अर्दोवान के दाउ से इसराइल बहुत बड़ी मुश्किल में घिरता नजर आ रहा है I have a message for the tyrants of Tehran. If you strike us, we will strike you. There is no place in Iran that the long arm of Israel cannot reach. And that's true of the entire Middle East. And some other Western readers are now calling for an arms embargo against Israel. Shame on this. अकेला इसराइल साथ फ्रंट पर बरावर की मार चल रही है. लेकिन नेतन्याहू को जिन देशों से युद्ध में साथ की उमीद थी, वो भी एक एक कर रुक बदलते जा रहे हैं. नेतन्याहू का ये गुस्सा, ये जुन्जलाहट यूं ही नहीं. फ्रांस ने इसराइल को हत्यार सप्लाई तक थप कर दी है. युद्ध में साथ देने की बात तो दूर है. जिसके बाद नेतन्याहू फ्रांस पर फट पड़े हैं. ये प्रेज़ने में सब्सक्राइब कर दी है. फ्रेज़ने में माप्रोण पर ये बात खत्म नहीं हुई है. बिटेन ने सिगनल दिये हैं कि इजराईल का साथ देने की ताकत फिलहाल उसमें नहीं बिटिश पीम कीड स्रार्मन ने इजराईल से संयम की अपील की है साथ ही ये भी कलियर किया कि बिटेन को घाजा अयुद से नुकसान हुआ है यानि नेटो के तीन ताकतवर देश इसराइल से दूरी बनाते दिख रहे हैं इसमें पहला देश है तुर्की जिसने पहले ही इसराइल के खिलाफ मोर्चा खोल रखा है दूसरा फ्रांस जिसने इसराइल के हत्यार सप्लाई रोक कर नेतन याहू को सेट बैक दिया है तीसरा ब्रिटेन जो इरान इसराइल युद्ध से दूरी बनाने की दुहाई दे रहा है नेटो फोर्सिस के 32 देशों में ये तीन देश ऐसे हैं जिनकी सेहन ने शमता सिर्फ अमेरिका से कमा की जा सकती है इसराइल के लिए अपना नुकसान नहीं जेलने का बाहाना बना सकते हैं तो क्या सिर्फ अमेरिका ही इसराइल को बचाने आएगा इसराइल और अमेरिका मिलकर क्या अरब लीग के 22 देशों से युद्ध जीत पाएंगे इस्राइल की मुश्किले दिन बढ़ती जा रही है जिसका असर यूद के मैदान में साफ दिख रहा है इस्राइल के हमले तेज होते जा रहे है गाजा में भी और लिबनान में भी इस्बुल्ला दो मिसाइले मारता है बदले में अजराईल 200 धमा के कर रहा है मार कितनी तगडी है, कितनी विद्वनसक है, कितनी जोरदार ये बस बेरूत के द्रिश शेबता रहे है लडाई बडी भीशन हो रही है अजबुल्ला फाइटर्स कादम उखरता जा रहा है सारा जोर लगा कर भी लडाका ग्रूप, इसराईल के आगे टिक नहीं पा रहा तस्वीरे 5 अक्तूबर की राथ हुए हमले की है बेरूत हवाई अड़े के करीब, गोल्डन पलाजा पर बम परसा है जमीन फाल दमाके के बाद यहां भीशन आग लगी आग की लप्टे आसमान चूने लगी बम विस्पोर्ट ने इतनी चिंगारी उगली कि बगल का गैस स्टेशन भी जद में आ गया इसराईल ने इस इलाके में कुलाट धमाके किये राद भर हमला होता रहा, जिसमें हिजबुल्ला को भारी नुकसान हुआ 6 अक्तूबर की सुबा इससे भी भ्यानक द्रिश्य बेरूत में दिखाई देने लगे एक धमाका बारूत से पढ़ गया बेरूत धुए के गुबार से आसमान धग गया जब धुआ छटा तो द्रिश्य दिल दहलाने वाला था मटिया मेट हो चुकी थी बहुमंजिल इमारत खंडर में जिंदगी तलाश रहे थे लोग इसराइल ने रात और दिन का फर्क मिठा कर अब हिजबुल्ला को तबह करना शुरू कर दिया है सबसे भीशन हमले दक्षिन लिबनान में हो रहे हैं जहां हिजबुल्ला का त Daniel Network है नेतनियाहू साफ बता चुके हैं कि हिजबुल्ला के निस्तनाबूत किये बगिए ये युद्ध नहीं रुकेगा लेकिन हिजबुल्ला भी हार मानने को तयार नहीं इरान ने नए हिजबुल्ला चीफ का नाम भी फाइनल कर लिया है उसको सारवजनिक किया था इबराहीम अमीन 1992 और 1996 में हिजबुल्ला के लॉयल्टी टू दा रेजिस्टंस ब्लॉक के तहट लिबनान की संसत के लिए चुने गए थे साल 2001 में हिजबुल्ला की शूरा काउंसिल में चुने जाने के बाद इबराहीम हिजबुल्ला की पॉलिटिकल विंग के हेड है इबराहीम लिबनान की राजनीती में बड़ा नाम है सबी पार्टियों में उनकी खदर की जाती है लेकिन इबराहीम को हिजबुल्ला चीफ की गद्दे दिलवाने में जो सबसे एहम बात है वो ये कि उन्हें खामनेई का खास माना जाता है इबराहीम अमीन हिजबुल्ला और एरान के बीच कूटनीतिक सम्मंदों को मजबूत करने वाले लीडर बताये जाते हैं कैई मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक इबराहीम अरान के जियाततर राजनाईकों से सीधे संपर्क में रहते हैं हिजबुल्ला के रणनीती तयार करने में इबराहीम अमीन का एहम रोल रहता है लेबनान और एरान के रिष्टों के एहम कड़ी इबराहीम आयातुल्ला खामनेई के एक करीबी बताये जाते हैं नए हिजबुल्ला चीफ के तौर पर जिन इबराहीम अमीन का नाम सामने आया है उनका बैक ग्राउंड इसराइल को डराने वाला है इबराहीम अमीन अलसायत लेबनान के बैका के हाउचल नभी गाउं के रहने वाले हैं साल 1981 में बेरूत की लेबनानी उनिवरस्टी से केमिस्ट्री में ग्रैजुएट अमीन विदेश में भी पढ़ाई कर चुके हैं इबराहीम ने 1984 में फ्रांस के स्टार्ट्सबर्ग उनिवरस्टी से मास्टर्स की डिग्री ली साल 1987 में उन्होंने और्लियंस उनिवरस्टी से केमिस्ट्री और फिजिक्स में पिएजडी भी की Modern Education के साथ मदर्से से मज़भी तालीम लेने वाले इबराहीम अमीन अमल अंदोलन से भी जुड़े रहे थे लेकिन बाद में अमल पार्टी छोड़ हिजबुल्ला की टॉप लीडर्शिप में इबराहीम शुमार हुए शुकरवार को इबराहीम के हमले में इबराहीम के भी मारे जाने की आशंका जताई गई थी लेकिन वो जिन्दा हैं सही सलामत है ऐसे में अब हिजबुल्ला का टोटल कंट्रोल तै माना जा रहा है अब्राहिम की लिडर्शिप में हिजबुल्ला फिरुट खड़ा हुआ, तो इसराइल को 2006 जैसी जंग से सामना होगा जिसमें हिजबुल्ला फाइटर्स ने इसराइल को धुन डाला था हाला कि इस बार इसराइल तब तक नहीं रुकेगा जब तक उसके सभी दुश्मनों का सफाया नहीं होता नेतनियाहू ने साथ फ्रंट और साथ दुश्मनों के सफाया की कसम, एक बार फिर से दोहराई है नेतनियाहू ने जितना जोड लिबनान में लगा रखा है उससे कहीं ज्यादा पावर घाजा में जोक रखी है क्योंकि इसराइल का सबसे बड़ा विलन अब भी सही सलामत सुरंग में छिपा बैठा है हमाज चीफ याहिया सिन्वाल लेबनान फ्रंट पर युच्छिडने से मजबूत भी होने लगा है जिसे देखते हुए नेतनियाहू ने घाजा में ग्राउंड उपरेशन में तेजी लाने के ओडर दिये है घाजा के जबालिया में इसराइल डिफेंस फोर्स की तीन डिविजन ग्राउंड उपरेशन में उतर गई है आईडियाफ की 162, 401 और 460 वी बक्तरबंद ब्रिगेड ने हमास की सुरंग मेर सर्च उपरेशन चला रखा है जबालिया में नितनियाहू आर्मी ने हमास के दरजनों अड़े और हत्यार डीपो बरबाद किये है मगर अब भी यहिया सिन्वार इसराइल के हत्ते नहीं चड़ा है इसराइल जानता है कि हमास चीफ के जिन्दा रहते ये युद्ध खत्म नहीं होने वाला सिन्वार के सफाय के साथ हमास और एरान को भी इसराइल सबख से काकर ही शान बैटने वाला है इस्राइल के प्रदान मंत्री नेतन याहू ने नए सिरी से लेबलान पर भीशर हमले शुरू भी कर दिये हैं पिश्टे 18 गंटे में ही बेरोट पर इस्राइली से राने 100 तंस से ज़ादा बम और मिसाले बरसाई है लेबलान से एक खतनाग रिपोट आ रही है जिससे नेतन याहू बहुत ज़रा परिशान नज़र आ रहे है बेरोट में भीशन धमा के मारे हिजबुल्ला के 30 कमांडर इरान पर इसराइल हमला कब करेगा इसका अंदाजा लगाना बहुत मुश्किल है लेकिन इस वक्त दक्षणी लेबनान में जिस तरह से हिजबुल्ला के लड़ाकों पर इसराइली वायू सेना भीशन हमले कर रही है उससे साफ हो चुका है कि इसराइल चाहता है कि जिस वक्त वो इरान पर बड़ा हमला करे उस वक्त हेजबुल्ला की तरफ से इसराइल पर बड़े हमले ना हो पाएं और इसलिए इसराइली वायू सेना और पैदल सेना धक्षणी लेबनान के गाउं से लेकर के शेहरों पर सबर्दस्त हमले कर रही है अगर हम पिछले 18 घंटे की बात करें तो इसराइल ने लेबनान की राजधानी बेरूत में अंधा धुन्द हवाई हमले किये हैं जबर्दस्त बम धमाके से पूरा बेरूत शहर बारूत की आग में भस्म हो रहा है इसराइल के हमलों से ये बिल्कुल साफ हो चुका है कि हिजबुल्ला को जबर्दस्त नुकसान हो रहा है इसराइली वायू सेना ने F-35 और F-15 जेट से रात भर बेरूत और उसके आसपास बड़े हमले किये हैं बेरूत के दक्षणी उपनगर दहिया में सबसे ज़ादा होई हमले इसराइली वायू सेना ने किये हैं खबर के मताबिक सुबह तीन बजे तक इसराइल ने दहिया में नौ बड़े एर स्ट्राइक किये और इस हवाई हमले में हजबुल्ला को भारे नुकसान भी हुआ है दावा तो यहां तक किया गया कि महस छे मिनट के भीतर ही बेरूत और आसपास के इलाकों पर आईडियव के लड़ाकू विमानों ने 20 से ज़ादा हवाई हमले किये हैं कुछ डावों के मताविक महस 30 मिनट के अंदर ही इसराइली वायू सेना ने 100 टन से भी जादा बंप और मिसाईलें बेरूत और आसपास के इलाकों पर दागी है इसके अलावा इसराइल ने हजबुल्ला की हधियार सप्लाई लाइन को काटने के लिए सीरिया से लगती लिबनान की सीमा पर बहुत बड़ी एर स्ट्राइक की है जिसमें हजबुल्ला और सीरिया के लड़ाकों को जबरदस्ट नुकसान होने की खबर है